pregnancy के दौरान कुछ महिलाओं को अचानक से उनके बच्चे की जो मूवमेंट्स है वो बहुत ज़्यादा फील होना शुरू हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर ये आपके साथ हो रहा है तो ये नॉर्मल नहीं है, ये आपके घर में पल रहे बच्चे को होने वाली किसी समस्या का संकेत भी हो सकता है। इसे आपको नज़रअंदाज नहीं करना है और तुरंत ही ये काम कर लेने हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान अचानक से आपकी प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही के दौरान, यानी कि सातवें, आठवें और नौवें महीने के दौरान अगर आपका बच्चा बहुत ज्यादा मूवमेंट्स करना शुरू कर देता है तो ऐसा क्यों होता है, ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए।
और फ्रेंड्स
अगर अचानक से आपके बच्चे की मूवमेंट्स शुरू हो गई है तो तुरंत ही आपको कौन-कौन से काम कर लेने चाहिए और कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, इन सारी बातों को जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें।
और
वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर ये आपकी पहली प्रेगनेंसी है और आपको अभी तक आपके बच्चे की जो मूवमेंट्स है वो फील नहीं हुई है, तो बच्चे की मूवमेंट्स को लेकर, पहली मूवमेंट्स को लेकर आपका बच्चा कब से कब तक मूवमेंट्स करता है, आपका बच्चा कब ज़्यादा कर सकता है, कब मूवमेंट्स उसकी कम हो सकती है, मूवमेंट्स कम होने पर आपको क्या करना चाहिए, इस तरह के सवाल अगर आपके मन में भी चल रहे हैं तो इन सारे सवालों के जवाब आपको आज के वीडियो में मिल जाएंगे। आप वीडियो में अंत तक बने रहें। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा हो तो उसमें हमने जाना था कि आपको आपके बच्चे की जो पहली मूवमेंट्स है वो कौन से महीने से शुरू होने लग जाती है। तो आपका जो बच्चा है उसकी जो पहली मूवमेंट्स है वो लगभग आपकी प्रेगनेंसी के सोलहवें हफ्ते से लेकर चौबीसवें हफ्ते के बीच में महसूस होने लग जाती है, यानी कि चौथे महीने से लेकर छठवें महीने के दौरान महसूस हो सकती है। कई बार क्या होता है कि कुछ महिलाएं जो पहली बार प्रेग्नेंट हुई हैं तो उन्हें समझ में नहीं आता है, उनका बच्चा मूवमेंट्स तो कर रहा है लेकिन वो उसके मूवमेंट्स को फील नहीं कर पाती हैं, तो उनको उनकी प्रेगनेंसी के लगभग बीसवें हफ्ते में अपने बच्चे की जो मूवमेंट्स है वो अच्छे तरीके से महसूस होती है। यानी कि जब आपका बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है और वो हलचल करता है तब जाके आपको महसूस होती है। साथ ही पिछले वीडियो में हमने ये भी जाना कि आपकी किन गलतियों की वजह से आपका बच्चा मूवमेंट्स कम कर देता है और अगर आपका बच्चा मूवमेंट्स कम कर देता है तो आपको ऐसी कंडीशन में क्या-क्या काम करने चाहिए और बच्चे की मूवमेंट्स को बढ़ाने के लिए आपको तुरंत ही क्या काम करने चाहिए, इन सारी बातों को हम पिछले वीडियो में अच्छे से जान चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपसे पिछला जो वीडियो है वो मिस हो गया है तो मैं उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मेंशन कर दूंगी। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के वीडियो में हम सिर्फ ये जानने वाले हैं कि अचानक से अगर आपके बच्चे की जो हलचल है वो बढ़ जाती है, यानी बहुत ज्यादा हलचल करता है अगर आपका बच्चा, तो इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं, क्या ये नॉर्मल है या फिर घर में पल रहे बच्चे को होने वाली किसी समस्या का संकेत। क्योंकि अगर आपको समय रहते इन सारी बातों के बारे में पूरी जानकारी होती है तो आप अपनी प्रेगनेंसी को, अपने बच्चे को पूरी तरह से सेफ रख सकते हैं, हेल्दी रख सकते हैं। तो देखिए, जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी आगे बढ़ती है तो आपके बच्चे का आकार और वजन भी बढ़ने लग जाता है और आपके बच्चे की जो एक्टिविटी है वो भी काफी तेज हो जाती है। जब पहली तिमाही के दौरान आपका बच्चा भ्रूण की स्थिति में होता है तो उसकी जो हलचल है वो बहुत ही कम महसूस होती है, लेकिन दूसरी तिमाही के दौरान जब आपका बच्चा थोड़ा सा डेवलप हो जाता है तो उसकी जो एक्टिविटी है वो भी बढ़ जाती है और साइज बढ़ने की वजह से उसकी जो एक्टिविटी है वो आपको फील होना भी शुरू हो जाती है। लेकिन अगर आपका बच्चा नॉर्मल हलचल कर रहा है तब तक तो ठीक है, अगर बच्चे की हलचल बहुत ज्यादा हो रही है, आपको ऐसा और आपको इससे समस्या हो रही है, आपको डाउट लग रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात, प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही यानी कि आपकी प्रेगनेंसी के 7वें, 8वें और 9वें महीने के दौरान कई बार ऐसा होता है कि आपका बच्चा दिन में बहुत ज्यादा हलचल करता है, रात में कम करता है। कई सारी महिलाएं बोलती हैं कि हमारा जो बच्चा है वो दिन में बहुत ज्यादा एक्टिव रहता है लेकिन रात में नहीं। कई सारी महिलाओं के रात में बच्चा ज्यादा एक्टिव हो जाता है जब आप सोती हैं तब, और दिन में वो सोता रहता है। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही के दौरान ऐसे कई बदलाव आपको अपनी प्रेगनेंसी में, आपको अपने बच्चे की मूवमेंट्स में महसूस हो सकती हैं, क्योंकि जिस तरह प्रेगनेंसी के दौरान 8 से 9 घंटे आपका नींद लेना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, उसी तरह से आपके घर में आपका बच्चा भी काफी टाइम तक सोता रहता है और जब वो सोता है तो उस कंडीशन में आपको आपके बच्चे की जो मूवमेंट्स है वो कम महसूस हो सकती हैं। लेकिन जब आप कोई भी चीज खाने के बाद करवट लेकर लेट जाती हैं तो आपका बच्चा मूवमेंट्स करना शुरू कर देता है, क्योंकि जब आपके शरीर में कुछ भी खाने की चीज जाती है, कोई भी डाइट जाती है, कोई भी पोषक तत्व जाती है, तो आपका बच्चा प्लेसेंटा के जरिए खाता है और जब आप खाने की चीज आपके शरीर में पहुंचती है तो आपका ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ जाता है। इससे क्या है कि आपका बच्चा भी एक्टिव हो जाता है और उसकी जो एक्टिविटी है वो बढ़ जाती है। दूसरी बात, प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही यानी कि 8वें 9वें महीने के दौरान बच्चे की माँ के साथ साथ परिवार के दूसरे सदस्य भी आपके बच्चे की जो मूवमेंट्स है उसको फील कर सकते हैं।
क्योंकि
फ्रेंड्स, इस दौरान तक आपके घर में आपके बच्चे का साइज काफी बढ़ जाता है और जब आपका बच्चा मूवमेंट्स करता है तो आपके पेट की साइज भी बदल जाती है। ऐसा मैंने भी अपनी प्रेगनेंसी में फील किया था। जब मेरा जो बच्चा है वो मूवमेंट्स करता था तो मेरा पेट एकदम से टेढ़ा हो जाता था। कई बार ऐसा लगता था कि यहाँ उसका सर दिखाई दे रहा है, कई बार ऐसा लगता था इस साइड में आप उसका जो सर है वो महसूस हो रहा है, यानी कि आपके पेट की जो साइज है, शेप है, वो एकदम से बदल जाती है जब आपका बच्चा मूवमेंट्स करता है। तीसरी बात, प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही के दौरान हर एक घंटे यानी कि प्रत्येक घंटे में आपका जो बच्चा है वो लगभग 30 बार मूवमेंट्स करता है। अगर इससे कम या इससे ज्यादा मूवमेंट्स हो रही हैं तो ये नॉर्मल नहीं है। अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं हो रहा है तो आप अपने बच्चे की जो काउंट्स हैं, जो किक्स हैं, उनको काउंट करके देख सकती हैं। चौथी बात, जब आप खाना खाने के बाद या कोई भी चीज़ खाती हैं उसके बाद आप और खाने के बाद जब आप लेट जाती हैं तो आपका बच्चा अचानक से मूवमेंट्स करना शुरू कर देता है, यानी कि आपको बच्चे की मूवमेंट्स बहुत ज़्यादा महसूस होने लग जाती हैं। तो ऐसी कंडीशन में आपको घबराना नहीं है, क्योंकि जब आप कुछ खाती हैं तो आपका बच्चा भी आपके शरीर से ही प्लेसेंटा के जरिए उन चीज़ों को खाता पीता रहता है। तो ऐसी कंडीशन में वो क्या है कि आपके बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है और आपका बच्चा थोड़ा ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। पांचवी बात, अगर आपके बच्चे ने मूवमेंट्स करना शुरू कर दिया है लेकिन कुछ हफ्तों के बाद आपको ऐसा लग रहा है कि आपके बच्चे की जो मूवमेंट्स हैं वो कम हो गई हैं और आपका बच्चा जो है वो दो घंटे में लगभग छह से सात बार ही किक्स मार रहा है, तो इसे अनदेखा नहीं किया जा सकता, क्योंकि आपके बच्चे की मूवमेंट्स कम होना गर्भ में पल रहे बच्चे को होने वाले खतरे का संकेत हो सकती है, आपके बच्चे को होने वाली समस्या का संकेत भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी प्रेगनेंसी की दूसरी या तीसरी तिमाही अभी चल रही है और आपको आपके बच्चे की जो मूवमेंट्स हैं वो सामान्य से कम या सामान्य से ज़्यादा महसूस हो रहे हैं, तो इन दोनों ही कंडीशन में आपको अपने डॉक्टर से मिलते रहना चाहिए और इसकी सही जानकारी लेते रहना चाहिए। उम्मीद करती हूँ बच्चे की मूवमेंट्स को लेकर अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी डाउट था तो इन दोनों वीडियो के जरिए आपके मन के सारे जो सवाल हैं वो दूर हो जाएंगे, आपको आपके सवालों के जवाब मिल जाएंगे। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको यूजफुल लगता है, पसंद आता है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। साथ ही मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहे, स्वस्थ रहे और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।